हाई कर साथ कि स्वागे दे नियुटिकल चैनल पर मेरा नाम है निताश्र सिंग और आज मैं आपसे बात करने वाली हुमारे रियल मी 9i के बारे में यह हमारा जो डिवाइस के उपर जबर्दस ओफर चल रही है मताद 14,000 पर डिवाइस था और अभी आपको ओफर में साड़े 10,000 रुपे के प्राइस में मिल जाता है इसलिए में पस कही सारे कोर्शन सा रहे थे कि क्या इस फोन के लिए हमें जाना चाहिए या नहीं इस वीडियो में मैं आपको सब कुछ बताऊंगे कि फोन के अंदर हमें क्या मिलता है और उसके साथ आपके लिए क्या ये डिवाइस लेना वर्थ रहेगा या नहीं साथ ही मैं आपको ये भी बताऊंगे कि और आपके पास कौन कौन से अप्शन सा चाते हैं जिनके लिए आप जा सकते हैं तो वीडियो को पूरा सुनिएगा ध्यान से सुनिएगा अगर आपको इस बजट में एक अच्छा डिवाइस लेना है तो अब फटा फट में वीडियो का स्टार्ट और सुटे पहले हम बात कर लेते हैं इस दिवाइस के दिजाइन के बारे इसके दर आपको मिल जाते हैं plastic body, plastic की framing लेकि देवाइस आप यहां पे देख सकते हैं कि देखने में अच्छा लग रहा है यहां पे back side में जो back panel है उसके अंदर आपको यहां पे lines lines वाला texture देखने को मिलता है वैसे तो हाथ में hold करने में विकुल smooth लगेगा back panel लेकिन जो effect आ रहा है उसके वजह से आपको different look यहां पे देखने को मिल जाती है हाथ में hold करने में device अच्छा लग रहा है और एक हाथ आप इसको easily hold करके use कर सकते हैं आपके back side जो है हमारी वो curved है, corners curved है तो पूरी तरना grip में रहेगा यह device आपके वैसे इसके back panel के ऊपर आपको यहां पे देख सती है कि थोड़ी से smudgy smudgy look देखने को मिल जाती है अगर आपके हाथ में कोई sanitizer है या moisturizer लगा हुआ था और आपके उससे पकड़ लिया उसको clean करने में थोड़ा से time लगता है बेटर रहेगा कि back case जो आपको मिलता है वो आप लगा के रखे उससे device के उपर scratches पड़ेंगे तो उससे device हमारा scratches से भी बच जाएगा साथ ही आपको बार बार इसको clean नहीं करना पड़ेगा और अच्छी चीज़ यह कि front side में आपको यहां पर screen guard भी लगा हुआ मिलता है अब इसके साथ यह जो हमारे devices के weight की में बात करूँ तो सिर्फ 192 approximate weight है हमारी इस device का आप इसको एक हाल से easily hold करके use कर सकते हैं इसके साथ device के अगर मैं battery की बात करूँ तो यहां पर हमारे का साथ 5000 mAh की बड़ी battery और साथ ही box के अंदर आपको मिल जाता है यहां पर 33W का fast charger जिसे कि आप device को फटा फट से charge कर सकते हैं उसके साथ आपको यहां पर मिल जाती है ejection pin कुछ documents है है हमारे और है हमारा back case अब इसकी बात device के अगर हम performance की बात करें तो यहां भी हमें जो processor मिलता है व और भी device के अंदर यूस किया है और मुझे इतना कोई बढ़िया नहीं लगा मतलब बजट के साब से इतना powerful नहीं है एंदो तो score भी आप यहां पर देख सकते है हमारा 253,000 आया है इसके साथ device के अंदर आपको UFS 2.1 की storage मिलती है LPDDR4X की RAM मिल जाती है 946 Mbps अरी read speed आई है और 528 Mbps की हमारी write speed आई है वैसे device के अंदर हमें यहां पर कोई throttling देखने को नहीं मिलती कोई heating देखने को नहीं मिलती CPU throttling test में 90% device ने हमारा यहां पर score एचीव किया था तो आपको device के अंदर बते वैसे दिक्कत नहीं है लेकिन आपको यूस करने में यह device हमारा image processing में और उसके इलावा gaming के बात करूं तो उसके रिए यह processor हमारा है ही नहीं मतलब यहां पर देख सकते हैं BGMI की अगर मैं बात करूं तो आपको यहां पर smooth graphic के medium frame rate पर game recommended है जिसको balanced graphic के medium frame rate तक ही high पर ले जा सकते हैं मतलब बहुत ही ज़दा low graphics पर यहां पर game खेल सकते हैं और उसके अंदर भी आपको थोड़ा सा lagging feel होगी अगर आप खेलते हैं तो वही बात है ना कि processor मुझे इतना बढ़िया यहां पर नहीं लगा मेरे सबसे थोड़ा सा better processor मिल सकता था इसके साथ आगे अगर मैं बात करूं device के display के बारे में तो यहां पर LCD display मिलता है 90Hz के refresh rate के स इसके अच्छे colors देखने को नहीं मिल रहे हैं even अगर आपको movies, videos देखते हैं तो उसके अंदर भी आपको मजा नहीं आएगा मतला action में मैं बता हूँ आपकी फाइदे की बात कर रही हूँ आपको AMOLED display के लिए जाना चाहिए 60Hz refresh rate आपको मिल रहा हो क्योंकि AMOLED display के अंदर आपको जो brightness मिलती है, जो colors मिलते हैं, जो content देखने में मजा आता है वो अलग level को होता है, यहां पर colors अच्छे नहीं मिलेंगे, तो overall आप device को अच्छे में enjoy नहीं कर पाएंगे, कि इलावा अगर मैं बात को device के audio output के बारे में तो आपको यहां पर dual speakers मिल जाते हैं, जिसके अ आगे अगर मैं बात को device के यहां पर cameras के बारे में, तो setup वाइस तो मुझे बिलकुल भी अच्छा नहीं लगा, मतला हमें मिलता है 50 Megapixel का main camera उसका 2 cup depth और 2 cup macro, मुझे एचीज समझ में आती सबसे पहले तो कि जो company बैठी हुई है, इंके पास जो engineers बैठे हुए है, वो youth के ल इसके इलावा में इतनी बड़ी गडबड हो जाए, इसके इलावा वैसे जो main 50 Megapixel camera है, एक ही camera के सकते हम इसको, उसके अदर देख सकते है को detailing budget के साब से ठीक मिल रही है, colors भी हमारे जो हमारे पंची साइड में आरे है, जो OPPO effect होते है, वो आपको देखने को मिल रहे है, पिक्स नजर आएंगी, dynamic range भी हमारे अच्छी हारी है, पीछे अगर background में धूप है, तो उसमें भी असने के blown out कर रहा है, wash out कर रहा है, उसको भी अच्छी से capture कर पा रहा है, हाला कि जैसे कि मैं बटाया कि प्रोसेसर जो है हमारा वो इतना बढ़िया नहीं है, उसमें थोड कभी कभी नहीं भी करेगा, तो यह वाला जो कभी कभी वाली बात होती है, एक steady performance आपको camera में नहीं मिल पाती है, जो कि कि इस budget में मिलनी चाहिए, तो यही चीज मुझे ठीक नहीं लगी, इसके लावा वैसे अगर वीडियो ग्राफिक की बात करों तो उसके अंदर देख सक इसके इलावा, सेल्फी camera की मैं बात करों तो 16 Megapixel का हमारा सेल्फी camera है, जिसके अदर आप देख सकते हैं कि आपको यहां पर काफी ठीक pics मिल जाती है, मतलब यहां पर हमारे ओपो एफेक्ट आपको देखने को मिलता है, इसमें आप ब्यूटी और आपको कहीं सारे filters मिल जा है कि अगर आपके पीछे तेज़ जाइठ हो तो वहां पर हमारा ब्लोन आउट कर रहा है वीडियो को बैग्रोंड डिटेलिंग को कैप्चर नहीं कर पा रहा है, यह चीज़ पिक्स में नहीं है, लेकिन वीडियो के अंदर आपको देखने को मिलती है, तो सेल्फी camera से आप आपको डिवाइस के इंटरफेस के बारे में, तो नीची के साइड आपको speaker मिलता है, तो साथ हमारा माइक है, साथ ही है हमारी 3.5 headphone jack, राइट साइड में हमारा power button है, जिसके अंदर आपको fingerprint scanner मिल जाता है, और काफी जल्दी से हमारे device को यह unlock कर पा रहा है, उपा की साइड ह सिर्फ 4G support मिलता है, नीची के साइड आपको यहां पर देख सकते हैं, वहारे volume rockers आते हैं, और back side में हमारा camera module है, उसके नीचे आती है, रियल में की badging, front side में हमारा selfie camera था, और उसके साथ आपको screen guard लगा वह मिलता है, डिवाइस के अंदर, जो यह हो गया हमारा device, जो कि एक अच्छर में बताऊं, जैसे मैंने इसको यूज कर लिया है, इसके अंदर मुझे मतलब 10,000 रुपे के साबसे भी यह डिवाइस वर्थ नहीं लगा, मतलब performance की मैं बात करूँ तो वह हमारी अच्छी निगलके नहीं आती, डिवाइस आपको यूज करने में slow लगेगा, एमोले डिस्प्ले आपको नहीं मिलता तो उतना मज़ा नहीं आएगा, यूज करने में, उसके इलावा आपको यहाँ पर जो क्यामरा मिलता है, उसको setup वाइस आप उसको enjoy नहीं कर पाएंगे, मतलब अल्ट्रा वाइडी नहीं मिलता है, सिर्फ एक सिंगल क्यामरा कह सकते ह आपको अच्छा एक डिवाइस मिल जाता है, जो कि यह हमारा Redmi Note 11, अब इस डिवाइस के अंदर आपको AMOLED डिस्प्ले मिल रहा है, जो कि मतलब बेटर लगे का यूज करती में, मुवी वीडियो देखने में, और उसके सथ आपको क्यामरा में, अल्ट्रा वाइड वाल सेट बेटर मिल जाती है, AMOLED डिस्प्ले मिल जाता है, तो यह भी हमारा एक बेटर ऑप्शन बन जाता है आपके लिए इस डिवाइस के कमपैरिजन में, और इसके इलावा अगर आपको 5G फोन चाहिए, तो हमारे पस एक और ऑप्शन आजाती है, जो कि है हमारे Samsung F23 की, यह जो ह मेरे उपिनियन इन सभी फोन के बारे में, I hope आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे और आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें